एसएलएनजी 2021 में हम ग्लासगो में मिले थे और पहली ही मुलाकात में एक गहरी मित्रता का अनुभव कर रहे थे और तब आपने मुझे यूक्रेन आने के लिए बहुत ही आग्रह से निमंत्रण दिया था, लेकिन मैं कल्पना नहीं कर सकता हूं कि मुझे ऐसी परिस्थिति में यूक्रेन आने की नौबत आएगी।
वहीं यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की ने कहा कि भारत चाहे तो पुतिन को उनकी जगह दिखा सकता है।
India will play this role. I think that India began to recognize that this is not, not just conflict, this real war of one, one man, and his name is Putin, against whole country, which name is Ukraine. And uh, you're a big country, you have big influence, and you can stop Putin, and you can stop and hold his economy and, and put him really on his place. In his place, you know where is his place.
भारत की इसलिए आलोचना होती रही है कि उसने कभी यूक्रेन पर रूस के हमले की आलोचना नहीं की। भारत के रूस के साथ ऐतिहासिक संबंध रहे हैं। जंग के दौरान रूस पर पश्चिमी देशों की ओर से लगाए गए प्रतिबंधों के बीच भारत ने रूस से तेल का आयात बढ़ा दिया है। ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की इस यात्रा के यूक्रेन और ज़ेलेंस्की के लिए क्या मायने हैं, बता रहे हैं बीबीसी संवाददाता निक बीक।
I think it's certainly useful for President Zelensky of Ukraine. He
मुझे लगता है कि ये यूक्रेन के राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की के काम आएगा। पश्चिमी सहयोगियों से मिल रही मदद के बीच वो दिखा सकते हैं कि ये ऐसे शख्स की यात्रा है जो दुनिया की एक बड़ी अर्थव्यवस्था, एक एशियाई महाशक्ति का नेता है। ज़ेलेंस्की कई बार समय पर समर्थन न मिलने की बात कह चुके हैं, लेकिन अब वो कह सकते हैं कि उन्हें हर दिशा से समर्थन मिल रहा है। लेकिन भारतीय प्रधानमंत्री की इस यात्रा के पीछे छह हफ्ते पहले की गई रूस यात्रा है। उस यात्रा को यूक्रेन में अच्छे से नहीं लिया गया क्योंकि मोदी को व्लादिमीर पुतिन के गले मिलते देखा गया, वो भी उस दिन जब रूसी मिसाइल हमले में यूक्रेन में 40 से ज्यादा लोग मारे गए थे और राजधानी कीव में बच्चों का अस्पताल भी हमलों की चपेट में आया था। उस वक्त ज़ेलेंस्की ने कहा था कि दुनिया के सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश के नेता को दुनिया के सबसे खूनी अपराधी के गले मिलता देख बड़ी निराशा हुई। इसके बाद भारतीय प्रधानमंत्री यहाँ यूक्रेन आए। यहाँ बैठकों के बाद ज़ेलेंस्की दिखा सकेंगे कि दुनिया के अलग-अलग हिस्सों के नेताओं से उन्हें समर्थन मिल रहा है या वो उनसे संपर्क बनाए हुए हैं।
with world leaders from different parts of the globe.
भारतीय प्रधानमंत्री रूस और यूक्रेन दोनों की यात्रा कर चुके हैं। क्या ये उम्मीद रखी जा सकती है कि भारत इन दोनों देशों में शांति स्थापित करने में कोई भूमिका निभा सकता है? बता रही हैं दिल्ली की जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के सेंटर फॉर यूरोपियन स्टडीज के प्रोफेसर भास्वती सरकार।
भारत शुरू से ही बोल रहे हैं कि ये सिर्फ डायलॉग एंड डिप्लोमेसी से ही सुलझेगा और इस तरीके से इसके नतीजा नहीं आने वाला है, ये लॉन्ग ड्रॉन होगा। धीरे धीरे जैसे कि आप देख रहे हैं अब ये इनिशिएटिव्स दूसरे जगह से भी आ रहा है, जैसे कि एक तो चाइना ने खुद ही दिया था, और एक अभी जो ग्लोबल पीस समिट हुआ स्विट्जरलैंड में, वहां पे भी हुआ है। बट जो ग्लोबल पीस समिट स्विट्जरलैंड में हुआ था उसमें रूस भागीदारी नहीं लिया है। तो अब जो दो, जो दो देशों में लड़ाई है, जब तक वो नहीं साथ में बैठेंगे तब तक कोई निष्कर्ष तो नहीं निकलेगा, कोई और तो बैठ के ये निष्कर्ष नहीं निकाल सकते हैं। तो ये दोनों को लाने के लिए वहां पे मुझे लगता है भारत एक महत्वपूर्ण रोल अदा कर सकता है, बिकॉज हमारा जो रिलेशन रहा है, ये जो in a sense non accusatory, माने हम एक्यूज नहीं कर रहे क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है, फिलहाल जो एक सिचुएशन है उससे हम कैसे निकल सकते हैं और उससे सभी निकलना चाह रहे हैं। एंड ऑब्वियसली भारत एक कंस्ट्रक्टिव भूमिका निभा सकता है, गिवन द फैक्ट कि आप एक्सेप्टेड, एक एक्सेप्टेड प्लेयर हो।